Hello everyone, welcome back to your own channel. आज हम करने जा रहे हैं आपका वर्कशीट नंबर थर्टी, विषय विज्ञान कक्षा नौ, हमारी डेट सत्रह सितंबर के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट में जो हमारा चैप्टर है उत्तक, उसके अंदर हम एपिडर्मिस के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो एपिडर्मिस सबसे पहले क्वेश्चन आता है माइंड में कि एक पौधा अपनी रक्षा किस तरह कर पाता है, ये आपको बताना है, ठीक है। जो पौधा है वो अपनी रक्षा कैसे करता है, तो देखो इस कार्य को करने के लिए पौधे में क्या होते हैं, संरक्षित ऊतक होते हैं, ठीक है, जो पौधे को पूरी तरह, पौधे की जो सतह है उसको पूरी तरह से ढके रहते हैं। इनका मेन का काम क्या होता है, पौधों की रक्षा करना ही होता है, ठीक है। तो ये भी सरल ऊतक है, लेकिन इनका जो कार्य है, कार्य संभारण ऊतकों से भिन्न होता है, थोड़ा अलग होता है। ये तीन प्रकार के होते हैं, कौन से कौन से, एपिडर्मिस, स्टोमेटा और कोर्क, ठीक है। अब आता है एपिडर्मिस। एपिडर्मिस क्या है, पौधे के सभी भाग जैसे फूल, पत्ती, तना, जड़ की बाहरी सतह कोशिकाओं की एक परत से ढकी होती है, ठीक है ना। क्या होता है एपिडर्मिस के अंदर, जितने भी आपके भाग हैं पौधे के, इस वो सारे इसी से ढके होते हैं, ठीक है, इससे। तो इस परत को एपिडर्मिस कहते हैं और एपिडर्मिस की कोशिकाएं चपटी होती हैं, ठीक है। फिर क्या कहता है कि जो पौधे की भारी भाग है, भारी भागों पर जल प्रतिरोध परत बनाती है जो क्यूटिकल कहलाती है, ठीक है। मरुस्थलीय पौधों, जो मरुस्थलीय कैसे होते हैं, जो रेगिस्तान वगैरह में होते हैं, ठीक है। तो ये क्या होता है, मोम जैसा जल रोधी पदार्थ बनाती है, जिसे हम क्या बोलते हैं, क्यूटिन कहते हैं। तो जो पौधों को जल हानि और परजीवी कवक से रक्षा करते हैं, क्या करता है एपिडर्मिस, पौधों को जल हानि और परजीवी कवक से रक्षा करता है, ये बचाता है। जो एपिडर्मिस की क्यूटिकल है वो वाष्पोत्सर्जन को भी नियंत्रण नियंत्रित रखती है और जो जड़ों की एपिडर्मिस कोशिकाएं पानी को सोखती है। कैसे कैसे सोखती है, इस कार्य के लिए उन्हें उसमें क्या होता है, जो बालों जैसे प्रवर्ध होते हैं जो जड़ों को की पानी सोखने की क्षमता को बढ़ा देते हैं, ठीक है ना, रूट जैसे हेयर्स होते हैं इसके। उसके बाद आता है स्टोमेटा। स्टोमेटा क्या है, देखो पत्तियों की एपिडर्मिस में छोटे छोटे छेद होते हैं, छिद्र होते हैं, जिसको हम स्टोमेटा या रंध्र बोलते हैं। तो इन्हें वृक्क के आकार की कोशिकाएं घेरे रहती है। वृक्क की आकार जैसे आपने देखा होगा किडनी होगी ना, ऐसे ही किडनी होगी, या फिर आप बोल सकते हो राजमा, राजमा की शेप का, राजमा की शेप की कोशिकाएं होती हैं जो इनको घेर के रखती हैं। तो इनको जिन्हें हम क्या बोलते हैं, रक्षी कोशिकाएं बोलते हैं। क्या बोलते हैं, जैसे राजमा की तरह ये होती हैं जो कोशिकाएं, रक्षी कोशिकाएं इनको कहते हैं, जिनका कार्य रंध्र को बंद करना और खोलना होता है। क्या काम करते हैं ये, जो ये छेद है ऊपर, इनको खोलने और बंद करने के काम आता है ये। स्टोमेटा का कार्य क्या है, स्टोमेटा क्या करता है, वायुमंडल में जो गैसें हैं उनका आदान प्रदान होता है और क्या होता है, वाष्पोत्सर्जन करना भी इसी के अंदर आता है, ठीक है, स्टोमेटा के। नेक्स्ट है तीसरा हमारा कोर्क। कोर्क क्या है, देखो पौधे की लगातार वृद्धि के कारण जड़ है और तने में मजबूत एपिडर्मिस का एक दूसरे उत्तक कोर्क में बदल जाते हैं, ठीक है। तो ये पौधे भी बहुत सारी परत वाली एक छाल का निर्माण करते हैं। तो कोर्क की जो कोशिकाएं होती है उनके बीच में एक रसायन होता है जिसको हम बोलते हैं सुबेरिन। तो सुबेरिन के कारण जो कोशिकाओं की भित्ति है वो क्या हो जाती है, मोटी हो जाती है, वो हार्ड हो जाते हैं, ठीक है ना, मजबूत हो जाते हैं। तो सुबेरिन इन छालों को हवा एवं पानी के लिए अभेद बनाता है, ठीक है।
अब आते हैं हमारे क्वेश्चन आंसर्स पे। तो ये फोर क्वेश्चन आज आपकी वर्कशीट में गिवन है। चलिए एक एक करके इनके आंसर हैं, वो हम कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, संरक्षी उत्तक किन्हें कहते हैं, यह पौधों में कहाँ पाए जाते हैं? तो आप लिखोगे पौधों की रक्षा करने के लिए उत्तक संरक्षी उत्तक होते हैं। यह पौधों के सभी भाग जैसे फूल, पत्ती, तना और जड़ की भारी सतह कोशिकाओं की एक परत से ढकी होती है। ठीक है, तो ये हो गया आपका फर्स्ट क्वेश्चन। का क्या होते हैं संरक्षी उत्तक? जो रक्षा करते हैं पौधों की, कहाँ मिलते हैं? हर जगह मिलते हैं। ठीक है, पौधों के सभी भाग में होते हैं ये, फल, फूल, पत्ती, तना जो भी है सब इस, इस परत से ढका होता है। ठीक है ना। चलिए यहाँ पे एक परत लिखा हुआ है मैंने, ये भी आप हटा सकते हो। संरक्षित उत्तक में भी ये इस पूरी परत पे ही होते हैं ये भी, ठीक है ना। तो आप ये लिख सकते हो, ये पौधे के सभी भाग जैसे फूल की बाहरी सतह की कोशिकाओं से एक परत से ढकी होती है, या फिर यहाँ तक भी लिख सकते हो, जड़ की बाहरी जड़ में होते हैं यहाँ तक भी, ठीक है। सेकंड है, ये हो गया फर्स्ट क्वेश्चन। दूसरा है एपिडर्मिस के कार्य बताइए, क्या काम है एपिडर्मिस का? तो देखो एपिडर्मिस क्या करता है, पौधों में जल हानि और परजीवी कवक से रक्षा करता है, ठीक है ना। जल हानि जो लॉस ऑफ वाटर है, पानी का नुकसान उसको बचाता है, परजीवी को कोई भी बाहर से कोई भी परजीवी है कवक है वो उस पर अटैक अंदर ना आए पौधे, ठीक है, उसको ख़राब ना कर सके, तो ये सारी चीज़ें एपिडर्मिस संभालता है, ठीक है। एक लाइन का क्वेश्चन है बिल्कुल। नेक्स्ट है थर्ड क्वेश्चन आपका, स्टोमेटा पौधे में कहाँ स्थित होते हैं, इनके कोई दो कार्य लिखिए। सबसे पहले कहाँ होते हैं, स्टोमेटा पत्तियों में स्थित होता है, ठीक है। उसके बाद कोई दो कार्य लिखना है तो पहला लिखोगे क्या कार्य क्या है, वायुमंडल से पौधे में गैसों का आदान प्रदान करना, ठीक है। दूसरा वाष्पोत्सर्जन करना। तो ये दो चीज़ें हैं जो स्टोमेटा करता है। क्लियर? बिल्कुल छोटे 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 क्वेश्चन है, इजीली आप कर सकते हो इनको। चलिए अब चलते हैं हमारे लास्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे। कोर के सख्त होने का क्या कारण है और इसका पौधे को क्या लाभ मिलता है? तो देखो कोर की कोशिकाओं के बीच में सुबेरिन नामक रसायन के जमाव के कारण कोशिकाओं की भित्ति मोटी हो जाती है और इसलिए क्या होते हैं, कोर्क सख्त हो जाते हैं, ठीक है। दूसरा इसने पूछा इसका काम, इसका लाभ क्या होता है, तो देखो सुबेरिन इन छालों को हवा और पानी के लिए अभेद बनाता है, ठीक है, इस चीज़ में मदद करता है। तो यही पूछा था, ये हो गया हमारा प्रश्न नंबर चार। तो ये चार क्वेश्चन आज आपकी वर्कशीट में गिवन थे। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गए। कोई भी डाउट है किसी भी क्वेश्चन में तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं, और अगर आपको लेक्चर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.